सातियों जिस तरह से आज कल हम लोग सुगर को ले करके भायभीत रहते हैं आज देखा जाए तो छोटे-छोटे कम उम्रे के लोगों को भी सुगर हो जाता है और सुगर होते ही हमारे मन में खौप सा आ जाता है कि अरे यार सुगर होगे आप क्या करें अब तो यह ठीक नहीं होगा अब तो मुझे जीवन भर परहेज करना पड़ेगा जीवन भर जो है समस्या है जहिलने पड़ेंगी और सच मुझ में साथी हूं जब सुगर होता है जब आप जांच कराते हैं सुगर में आपको रिपोर्ट आती है कि आपको सुगर का लेविल बढ़ गया और संजो जनक होस में आते हैं तो पता चलता है कि अब तो आपकी दवा छूटी गई नहीं यहां तक की सिती यह बन जाती है कि कुछ दिनों के बाद तो अगर आपको दवा से कंट्रोल नहीं होता है तो आपको इंसुलीन पर भी जाना पड़ जाता हूं जरा सोचिए कि अगर आपक को सूगर से निजात नहीं मिले तो कितना अजीव सा लगता है लेकिन सात्यों मैं एक बहुत ही महत्तपुन जानकारी आप लोगों को दूंगा और जानकारी के साथ साथ कुछ प्रमाड़ भी दूंगा सूगर अगर है निश्चित रूप से हमें मानते हैं कि सूगर को पुरी तरह से खतम नहीं किया जा सकता लेकिन जो दिमाग में आपके जो भय जो निरासा जो खौफ जिसके वज़े से आप जीवन बर एक दासत के महौल में रहते हैं मैं निश्चित रूप से आपके उस द मार दूँगा इसी प्रमार के तोर पे मैं इस बात को इसलिए कह रहा हूं कि अगर दुर्भा के पूर्ण तरीके से आपको भी अगर सुगर की समस्या है और आप परेशान हैं और आप चाहते हैं कि एलोपैथी दवा मैं छूट जाए और मुझे कैसा कोई विकल्प मिले कि मै मैं कम से कम मानसिक रूप से ठीक रहूं असातियों मैं एक बहुत बड़ी बात बता दूं कि देर इज नो सिंगे लेलोपैथी फिल्स विचेज नो साइड इफेट तो सुगर की दवाओं का जब आप उसके हिस्टी में जा करके जब उसके एडवर्स इफेक्ट को पढ़त इसके साथ थोड़ा रहें और मुझे दवा ना खाना पड़े तो सातियों आप होमीपैथी का विकल्प चुन सकते हैं आज ऐसे ही मेरे साथ हमारे बहुत ही सुबचिंतकों में से एक हैं कोई भी समस्या होती है तो मेरे हां इलाज कराने आती हैं और इनका पूरा परिवार हमसे बहुत दिन से जुड़ा हुआ है दुरुभा की पुर्ण तरीके से बहुत अच्छे से चल ला आता सब कुछ लेकिन बीच में इनको कुछ ऐसा समस्या आई कि सूगर की समस्या हो गई जब आपको सूगर हुआ तो मेरे हां आई और कही डाक्सा मैं बहुत परिशान रस्मी बटनागर जी जी आप आपके उमर लबग कितने होगी 45 के आसबास जी आप पूरी बात बताएए चुकि दर्सकों को आप पूरी बात बताएंगी तो सबसे बड़ी चीज क्या होगा कि सूगर को ले करके जो दिमाग में लोगों के भय है उससे निश्चत रूप से उनको थोड़ी सी आसा की किरण जगी अब बताएए आप कैसा महसूस कर रही है पहले से कैसा क्या था आप सुरू सुरू मेरे यहां इलाज करने आई तो आपकी क्या इस्तिती थी बहुत खराब इस्तिती थी जब आपके पास आयते तो बहुत भालत खराब थी उसके बाद जब आपकी दवाईयां ली तो उसके बाद जाके बहुत अराम मिला हम बिल्कुल ठीक है आप मेरी दवा लोगा कितना दिन खाई थी करीब साथ महीना आठ महीना सुरू सुरू में जब जांच हुआ तो आपका सुगर कितना था करीब 350 350 सातियों 350 सुगर था और मेरी दवा प्रेशन टाइप का हो गया था और यह जरूर है कि आपने जो भी दवा किया बिल्कुल रेवलर किया और आज पिछले कितने दिन से दवा बंद हैं लोग की करीब एक डेड़ महीन हो गया अपसा बंद हुआ अच्छा नहीं इधर तो बहुत दिन से दवा ने नहीं मेरी दवा के साथ साथ इनके साथ एक जो बहुत बड़ी चमतकार देखने को मिला लगवग 9-10 किलो वेट इनका कम हुआ यह बहुत बड़ी चीज हुई कि अगर इनका वेट बहुत ज्यादा रहता था वेट के वज़े से विचारी बहुत परेसान रहती थी आज वेट कित रही है सिर्फ हमने यह बताया था आपको खान पान रहां सही रखना है और आपकी अपनी दिंचरिया सही रखिए यह थोड़ा योग भी करने लगी है थोड़ा मालिवाग भी करती हैं और पिछले काफी दिनों से मेरी दवा भी अब बंद हो गई और आप बिल्कुल फिट कर सकते हैं तो आप लोग अगर इस तरह की कोई भी समस्या है तो कहीं भी अपने छेत्र के किसी अच्छे होमिपैथिक चिकित्सक्त से मिलके होमिपैथि दमाओं को जो दुस्प्रभाव रही और पूरी तरह से सुरवचित हैं लेकर के सुगर के छेत्र में अपने लाइफ को सेव करके और खुशाल जीवन जी सकते हैं बहुत बहुत हिंद्वाद